Hello friends, welcome to cook with passion and happy new year. Friends, क्यों ना नए साल की शुरुआत कुछ मीठे से की जाए तो आज मैंने बनाया है gajar ka halwa. उम्मीद करती हूँ आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आएगी। अगर मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। हलवा बनाने के लिए मैंने एक किलो गाजर का इस्तेमाल किया है और उसको अच्छे से छील लिया है और अब हम इसे कद्दूकस कर लेंगे। और मैंने इसको अच्छे से कद्दूकस भी कर लिया है तो अब हलवा बनाना शुरू करते हैं। अब मैंने लिया एक कढ़ाई और उसे गैस पे चढ़ा दिया है और गैस की आंच को मैंने मीडियम पे रखा है और एक चम्मच देसी घी लिया है। जब घी अच्छे से मेल्ट हो जाए तो जो कद्दूकस करके गाजर हमने रखी है तो इसमें हम डाल देंगे। और एक से दो मिनट के लिए इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छे से पका लेंगे, जिससे घी में गाजर अच्छे से भुन जाए। इसमें बहुत ज़्यादा घी का इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम बाद में भी घी ऐड करेंगे। तो यहाँ मैंने एक चम्मच घी का इस्तेमाल किया है। एक से दो मिनट हो गए हैं और गाजर अच्छे से भुन गई है। तो अब इसमें मैं दूध ऐड करूँगी। मैंने आधा लीटर फुल क्रीम दूध का इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो दूध को गर्म करके भी इसमें डाल सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ कच्चे दूध का इस्तेमाल किया है। अभी इसमें दूध कम लग रहा है, लेकिन जैसे जैसे गाजर पकती जाएगी तो दूध की क्वांटिटी इसमें सेट हो जाएगी। और अब हम इसे ढक्कन लगाकर कम से कम 10 मिनट के लिए फिर से पका लेंगे। और गैस को यहाँ हम लो फ्लेम पे रखना है और बीच बीच में अच्छे से चलाते रहना है, नहीं तो गाजर नीचे चिपकने लगेगी। अब एक बार ढक्कन हिला हटाकर फिर से देख लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, गाजर है जो सॉफ्ट हो गई है और दूध की क्वांटिटी भी अब कुछ ज़्यादा लग रही है, लेकिन अभी भी हमें इसे कुछ देर और पकाना है जिससे दूध अच्छे से गाढ़ा हो जाए। तो एक बार फिर से मैं इसे ढक्कन लगाकर कम से कम 10 मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पे फिर से पका लूँगी। 10 मिनट हो गए हैं और दूध की क्वांटिटी भी अब कुछ कम हो गई है। तो अब इसमें मैं चीनी डालूँगी। मैंने एक किलो गाजर ली थी और मैंने ये 200 ग्राम चीनी इसमें डाली है। चीनी डालने के बाद इसे अच्छे से चम्मच की हेल्प से मिला लेंगे और गैस को यहाँ मैंने मीडियम पर ही रखा है। अब इसे हम ढक लगाकर 10 से 15 मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छे से पका लेंगे ताकि दूध अच्छे से सूख जाए। 10 मिनट हो चुके हैं और दूध भी अच्छे से सूख गया है। तो अब इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे। मैंने कुछ काजू और कुछ बादाम लिए हैं। आप चाहें तो अपनी पसंद के अनुसार कुछ और भी ड्राई फ्रूट्स इसमें ऐड कर सकते हैं।
थोड़े से किशमिश भी लिए हैं और इसे एक बार फिर से मिला लेंगे। और अब इसमें मैं डाल रही हूँ मिल्क पाउडर। आप चाहें तो इसमें मावा भी डाल सकते हैं, लेकिन मावा इजीली घर में अवेलेबल नहीं होता है। मिल्क पाउडर इजीली कोई भी ग्रोसरी शॉप पे मिल जाता है और मिल्क पाउडर से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। मिल्क पाउडर डालने के बाद लो टू मीडियम फ्लेम पर लगातार इसे चलाते रहेंगे। और इस स्टेज पर अब मैंने डाला इसमें एक चम्मच देसी घी, क्योंकि देसी घी से हलवे का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और लगातार इस तरह से उसे चला लेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा दानेदार gajar ka halwa बनकर तैयार हो गया है। अब मैं आपको इसे सर्व करके बताती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे gajar ka halwa बनकर तैयार है। तो इन सर्दियों में आप भी घर पर gajar ka halwa बनाएं और मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताएं कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। मेरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।